वेशारी नगर विधान सबाश शेतर के कॉंगरिस खेल प्रकोष्ट के अधियक्ष एवं भिलाई जिलाव वीधी विभाक के अधियक्ष जناप अजहर अली सोंभार को कॉंगरिस भिलाई जिला अधियक्ष मुकिष चंद्राकर के निमास पर लाव लशकर के साथ पहुँच और हुनों ने 2023 के विधानसभा चुनाओ के लिए वैसाहिनगर विधानसभा शेत्र के बता और कांग्रेसी विधायक प्रत्याशी बनने की मांगी 2023 में होने वाले विधानसभा चुनाओ को लेकर चुनाओी सरगर्मिय अतेज हो गई है जहां एक और भारती जंता पार्टी ने अपने प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है तो वहीं दूसरी दिगर पार्टी कांग्रेस में टिकेट की मांग को लेकर गहमा गहमी का माहौल देखा जा रहा है इसी बीच वैसाली नेगर विधान सबाच छेतर से कॉंग्रेस खेल प्रकोष्ट के अध्याक्ष एवं भिलाई जिला विधी विभाग के अध्याक्ष अजहर अली भी वैसाली नेगर विधान सबाच से विधायक की टिकेट मांगने के लिए भिलाई जिलाद्यक्ष मुकेश चंद्राकर के निवास पर पूरे लाव लशकर के साथ पहुँचे इनके लाव लशकर में वैशाले नगर विजान सबाद छेत्र के सभी इलागों से समर्थगण मौजूद थे जिन्होंने अपना पूर्ण सहयोग एवं अपनी विश्वास नीता जनाब अजर अली के लिए प्रदर्शित की सरप्रथम इनका काफिला अबा फरीद नगर के निजामी चौक पर इखटा हुआ वहाँ जनाब अजर अली का पुस्व गुच्छ देकर इस्तिक्बाल किया गया इसके बाद इनका काफिला निजामी चौक फरीद नगर से प्रारब होकर शहर का भ्रमन करता हुआ भिलाई जिलाद्यक्ष मुकेश चंद्राकर के निवास तक पहुँचा और उन्हें वैशाले नेगर विधान सभा से विधायक की टिकिट दिये जाने का मांग पत्र भी सौपा अब तक की बात करें तो कॉंग्रेस के लगबग 45 कर्मट यह वरिष्ट कार करता हूँ द्वारा विधायक की टिकिट मांगी जा चुकी है अजर भाई आज के हमारे समाज के वरते हुवे युवा नेता हैं और इनके अंदर और जो चीज एक यंग नेता के अंदर होना चाहिए उस सारे के सारे जो खूबियां हैं इनके अंदर हैं चाहिए की योओं को पूरा मौक मुलना चाहिए और इस विज़ार के साथ हम लोगों इन को बोला आगे वड़िया हम सब्सक्यां करते हैं और इंकर शासराव मिदा होते हैं अब इनको टिकेट मिलना ही चाहिए इतने बोलेंगे कि आप लोग सब भाई बंदूलों मिलके सपोर्ट कीजिए हिंदू मुस्लिम सब मिलके सपोर्ट कीजिए इनका भाई का और एक बार इनको एक बार मौका देजिए एक बार विश्वास देखी विश्वास के लिए विश 18% यहां हमारी अबादी है, बैग्यानिक समाज, बैग्यानिक समाज जो है, तैले समाज जो है, उनके भी उतना ही भोट हैं, कुर्मी समाज के भी उतना ही भोट हैं, दली समाज के भी उतना ही भोट हैं, जब हम उन पिछडी जातियों का, उन दलतों का, उन आदिवासियों का तहे दिल से यहां स्वागत करते हैं, अंदोलन करते हैं, उनके पच्छ में कोई अन्याय होता है, तो हम एक मुस्त खड़े हो जाते हैं, उस कंडिशन में हमारे समाज के अगर केंडिडेट आता है सामने, तो वो समाज भी हमारा सपोर्ट करेगा, यहां आलपसंग के समाज सि हिसाई समाज है, हम लोगा भाईचारा है, और भाईचारे के भरुसे जो है, हर समाज दावा कर रहा है, हमारा भी समाज दावा कर रहा है, टिकट जिसे मिलेगा, उसको पुर्ण बहुमत के साथ जिताएंगे कांगरेस पार्टी को, उसमें हमारे समाज का भी प्रतिन तो कर जनाब अजर अली पेशे से वकील है और उनका मानना है कि वह आम जनता के बीच में लोग प्रीवी है और वैशाली निगर विधानसवा का विधायक बनकर अपने विधानसवा छेत्र का विकास बखुबी कर सकते हैं गास बनकर अपने विधायक पर्तियास्यों के लिए जिनको टिकाट देना है कांगेरड़ का विधानसवा विधानसवा में हमारे समर्थकों के नुशार दिमाधन करने पर मैं भी विधानसवा वैशाजिणगर के लिए आविधन प्रस्तुत करने जा रहा हूं और मैं भी चाहता हूं कि यदि कांवेस पार्टी मुझे जमिदाई देगी तो मैं भी तनमंदन से तनाओ लड़कर और आम जनता को फाइदा पहुचाऊंगा हमारा मकसद नेख है हमारी नियत साफ है हम लोगों की सेवा करना चाहते हैं और सेवा करते आ रहे हैं और यदि हम समयदानिक पद में रहेंगे तो और अच्छे तकिया सेवा कर सकेंगे वैसे हमारा मन तो समाज सेवा करने का है पोश्ट की जरूवत नहीं होती है समाज सेवा करने के लिए लेकिन बहुत से ऐसे लोगों के दारा नामंकन भरा जा रहा है कि हमारे जो समार्थक हैं उनके द से दियार हुआ हो कि मैं विदानसरभा का प्रत्यासी बना चाहता हूं है देखिए विकास का मुद्द ही जरूरी है और रोजी रोटी का मुद्द जरूरी है तो यहां हमारे जो साथी आए हुए है यह कैम से भी हैं और दूर दूर से भी हैं सभी शेत्रों से अलग अलग तो जिसके लिए जो लोग युवा है तो उनके लिए और जो विकास का कार है वो ही जो करना चाहते हैं जो सासन करती है सभी करते हैं तो उसको हम इमानदाई से करेंगे वही काम करेंगे हम इमानदाई से करेंगे समय पर करेंगे जैसा भी हम कांग्रेस से टिकेट मांग रह में उनकी लोग प्रिता को भी ध्यान में रखते हुए टिकेट का वित्रण किया जाएगा Grand ACN News के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट